असलामेकुम तुलबा और तालबात कैसे आप सब उमीद है आप सब खेरियत से होंगे मैं इंजल स्कूल सिस्टम में उर्दू की कौडिनेटर हूँ आज के इस सबत में आपको खुशामदीद कहती हूँ आए सबक का आगास करते हैं मजमून है उर्दू अलिफ जमायत पंजम का उन्वान है हम्द खुदा की शुकर गुजारी आज हम उर्दू की कताब से हम्द पढ़ेंगे खुदा की शुकर गुजारी सबसे पहले हम्द में कुछ मजूद कुछ ने अलफास की पढ़ाई करते हैं वो और परमायेगा लफ्स हैं देखें यानि देखला तकलीफ यानि दुख नेमतें वो तमाम नेमतें जो अल्ला ताला ने हमें अता की हैं बर्खा यानि बर्साथ समा मोसं वक्त सूरत सूरत आपको पते इसका सांस सांस हम जो लेते हैं लजज़त जाइका फुर्सत फ्री टाइम हमारा बख्षी यानि हमें अता की सूंगने सूंग ना किसी चीज़ को ये कुछ ने अन्फाज हैं हमारी हम्द में जो हम आज पढ़ेंगे देखें तकलीफ नेमतें बर्खा समा सूरत सांस लज़त फुर्सत बख्षी सूंगने बच्चों अपनी कताब का सफ़ा नमबर दो खोलें हम्द है खुदा की शुक्र गुजारी अनायक का उसकी बया क्या करें अजब नेमतें उसने बख्षी हमें जमी अपने बंदों के रहने को दी हवा सांस लेने की खातिर मिली बुजाने को प्यास उनकी पानी दिया पकाने को आदी आग उसने बना अनाच अपनी रहमत से पैदा किया जिसे खाके जीता है छोटा बड़ा कहीं फूल है सुंगने के लिए कहीं उसने खाने को मेवे दिये जबा दी के बोला करें सच सदा निगाह दी के देखें भला और बुरा दीए कान सुनने को बाते हमें समझ इसलिए दी के सोचें उन्हें दिये हाथ हर काम के वासते दिये पाउं सेर और सफर के लिए हमें रात दी उसने आराम को हमें दिन दिया मिहनत और काम को जो कामों से होती न फुरसत कभी तो जीने की फिर कोई सूरत न थी उठाते न तकलीफ गर काम की तो लज़त न पाते कुछ आराम की हमेशा हमारी खुशी के लिए नए मौसम आते हैं और दिन ने बहुत चप सताती है सर्दी हमें तो वो भेज देता है गर्मी हमें बहुत जोर करती है जब गर्मियां तो बर्खा से होता है ठंडा जहां समा है हमारे लिए नितनिया ना गर्मी सदा है ना सर्दी सदा खुदा ने हमें दी बड़ी नेमते हमें हमें चाहिए शुक्र उसका करें मुहम्मद हुसैन अजाद की लिखी गई ये हम्द है हम्द की तारीफ क्या है? यानि हम्द किसे कहते है? यानि वो नज़ जिसमें अल्लह तारीफ बियान की जाए उसे हम्द कहते है मुहम्मद हुसैन अजाद का तारुफ कुछ और अगले सफ़े पे है सफ़ा नमबर तीन पे है इसको पढ़िए देखिए इसको सुनिए मुहम्मद हुसैन अजाद अर्दू के अजीम अदीब और शायर थे उनका नाम मुहम्मद हुसैन और तखलूस आजाद था वो 1730 में हिंदुस्तान के दार अल्हकूमत दिल्ली में पैदा हुए मगर वालिद के इंतकाल के बाद लहोर आ गए यहां वो महकमा तालीम से वाबस्ता होगे और इसके साथ साथ पच्चों के लिए इंतहाई उम्दा दर्सी किताबें लिखी यह किताबें मदरसों और स्कूलों में अब्तदाई जमायतों के तल्बा को पढ़ाई जाती थी अजात गोर्मिन्ट कॉलिज लहोर में अर्बी और फार्सी के परोफैसर भी रहे बेशमार इल्मी और अद्बी खिद्मात पर हकूमत ने उन्हें शमसुल उल्मा के खताब से नवाजा 1910 में वो लहोर में इंतकाल कर गए जी तो बच्चो हमने अभी हम्त पड़ी इसके बाद हम्त इसकी करते हैं तश्री तश्री किसे कहते है प्यारे बच्चो तश्री का मतलब है किसी शेर को असान अलफाज में बियान करना यानि नसर नसर भी इसको कहते हैं इस तरह से इसको बियान करना कि उसकी मुकमल तोर पर समझ आ जाएं समझ आ जाएं वो मुकमल तोर पर किसी भी शेर की तश्री करने के लिए नसर का हवाला भी देते हैं और शायर का नाम भी उसमें लिखते हैं असान अलफाज में यानि नसर में असान अलफाज में इस तरह से इसको बियान करना कि उसकी मुकमल तोर पर समझ आ जाएं नसम का हवाला और शायर का नाम भी तश्रीम में लिखना जरूरी होता है अपने कताब का सफ़ा नमबर तीन देखिए इसमें शेर दिया गया है जमी अपने बंदों के रहने को दी हवा सांस लेने की खातिर मिली तश्री है ये शेर अर्दू की पांच्वें कताब में मजूद हम्द खुदा की शुकर गुजारी से लिया गया है इस नजम के शायर मुहम्मद हुसैन आजाद है इस शेर में वो अल्ला ताला की नेमते बियान करते हुए कहते हैं कि अल्ला ने अपने बंदों के रहने के लिए जमी दी है और सांस लेने के लिए हवा भी बिनाई है यानि दुनिया में भीजने से पहले अपने बंदों के जिन्दा रहने का समान भी कर दिया है जी तो प्यारे बच्चो जैसे कि मैंने भी आपको बताया तश्रीख के बारे में और हम इस शेर की तश्रीख करेंगे कहीं फूल है सुंगने के लिए कहीं इसने खाने को मेवे दिये इसके तश्रीख है मैंने आपको बताया कि हम सबसे पहले हवाला जरूर देते हैं नजम का हवाला कि ये नजम कौन सी है और इसके शायर कौन है ये शेर अर्दो की पांच्वी कताब में मजूद हम खुदा की शुकर वजारी से लिया गया है इस नजम के शायर मुहम्मद हुसैन अजाद है इस शेर में शायर अल्लह की नेमतों का जिक्र कर रही है कि अल्लह ने हमारे लिए जमीन को तरह तरह की फूलों से सजा दिया कहीं फूल हैं सुंगने के लिए फिर इन रंग बरंगे फूलों में प्यारी प्यारी खुश्बू पैदा कर दी कहीं उसने खाने को मेवे दिये इसकी तश्री करेंगे खुश्बू पैदा कर दी जो हम सुंगते हैं और मेवे दार दरख्त उगाई जिनके हम मेवे खाते हैं मेवे यानि फल खाते हैं दूसरा शेर है जुबान दी के बोला करें सच सदा निगाह दी के देखें भला और बुरा इस शेर में शेर कहता है हम हवाला इसी तरह देंगे ये शेर उर्दू की पांचमें कताब में मजूद हम्द खुदा की शुकर गुजारी से लिया गया है इस नज़न के शायर महम्मद हुसैन अज़ाद है हवाला यही होगा तो उसके बाद इन अशेर की तश्री लिखेंगे इस शेर में शायर कहता है कि अल्ला ताला ने इनसान को हुआसे खमसा से नवाजा है हुआसे खमसा किसे कहते है पांच हिसे जो अल्ला ताला ने इनसान को अता की है जिसमें जुबा इसलिए दी कि हम हमेशा अच्छी और सच्ची बात करें आंख इसलिए दी कि हम बसीरत से काम लें और अच्छी और बुरी बात में फरक कर सकें हम अपनी अकल से काम लें और अच्छी और बुरी बात में फरक कर सकें कि अच्छा क्या है और बुरा क्या है हमारे लिए जी तो बच्चों ये दो अशार हैं इनकी तश्रीव को अपनी कापी पर नकल करें अपनी कापी पर नकल करने के बाद किताब का सफ़ा नमबर चार खोले देखिए कुछ ने अलफाज है अलफाज मानी उसके हम करेंगे लफ़ है इनायत निगा अनायत का मतलब क्या है महरबानी निगा नजर निगा बर्खा बरसाथ बयां किसी मुज़ू की तफसील समा मन्जर सदा हमेशा इसके आगे मारुजी सवालात है दुरुस जवाब के दाइरे को पैंसिल से भरिए आप्शन नमबर एक हम्द खुदा की शुकर गुजारी के शायर कौन है लामा इकबाल हसरत मुहानी मुहम्मद हुसैन अज़ाद सूफी तबस्म इसमें मुहम्मद हुसैन अज़ाद का जो दाइरा है उसको पैंसिल से भरिए आप्शन नमबर दो है जिस नस में अल्ला ताला की तारीफ बियान की जाए वो क्या कहलाती है नात, हम्द, गजल, मिली नगमा हम्द का जो लफ़स है उसको पैंसिल से भरिए जब गर्मियों का जोर बढ़ जाए तो थंड़क कैसे होती है बर्खा से, लू से, बहार से, खिजाक से बर्खा से इसके दाइरे को पैंसिल से भरिए अल्ला ने इनसान को दिन किस लिए दिया है अराम के लिए, सोने के लिए, काम के लिए, खेल कूद के लिए, काम के लिए, दिन काम के लिए दिया है, काम के लिए एक दाइरे को पैंसिल से भरिये जी तो प्यारे बच्चों हम करते हैं आगे सवालात के जवाबाद सवालात के जवाबाद सवाल नमबर एक है आपके किताब पे जो लिखा हुआ है किताब के सफ़ा नमबर पांच पे अल्ला ताला ने अल्ला ताला ने जमीन क्यों बनाई? इसका जवाब है अल्ला ताला ने अपने बंदों के रहने के लिए जमीन बनाई आपको पता है कि अल्ला ताला ने अपने बंदों के रहने के लिए जमीन बनाई है ताके हम इसमें रह सके सुवाल नमबर दो है हमारी प्यास बुजाने के लिए कौन सी नेमत अता की गई कौन सी नेमत अता की गई है हमारी प्यास बुजाने के लिए हमारी प्यास बजाने के लिए पानी जैसी नेमत अता की गई सवाल नमबर तीन है अल्ला ताला ने राद किस लिए बनाई है राद किस लिए बनाई है इसका जवाब है अल्ला ताला ने राद अराम के लिए बनाई है कि हम सारा दिन काम करें और राद को हम अराम करें सवाल है हमें जबान की नेमत क्यूं दी गई है जवाब है हमें जबान की नेमत सच बोलने के लिए दी गई है सवाल नमबर पांच है आप अपने रब की बख्शी हुई कौन सी नेमत का खसूसी शुक्र अदा करते हैं उस नेमत का नाम इसके अहमियत पर दो या तीन जुम्ले अपनी कापी में लिखिए जी तो प्यारे बच्चों सवाल नमबर पांच आप खुद से भी कर सकते हैं खुद से लिखें इसमें देखें, अगर मैं लिखूं तो मैं अपने रब के बख्शे हुए हाथों का शुकर अदा करना चाहूंगी जिसे हम काम करते हैं कोई भी चीज मैं इन हाथों की मदद से बना सकते हैं आप कोई भी नेमत जिसका आप हमें तो वैसे Allah ताला की हर निमत का शुकर अदा करना चाहिए और हम करते भी हैं लेकिन आप कोई भी एक निमत यहां पे लिखें और उसके बारे में आपने बताना है कि दो या तीन जुम्ले अपनी कापी में उसके बारे में लिखने हैं कि आप उस निमत का शुकर किस तरह से अदा करते हैं और क्यों अदा करते हैं ठीक है इसके यह सवाल अपने कापी पर नकल करें जे तो बच्चों अपने कताब का सफ़ा नमबर पांच देखिए गिंती सीखिए और लिखिए इसमें हैं गिंती लिखी गई हैं हिंसी और उर्दू गिंती एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठारा, उनिस, वीज इसको एक खाना जो है वो आपको बता है खाली छोड़ा गया है उन खानों में आपने खुद से गिंती राइट करनी है वो लिखें मैं आपके लिए कुछ अलफास लिखूंगी और आपने जुमले बनाने है मैं जुमले भी साथ लिखूंगी लेकिन आप जुमले खुद से भी बना सकते हैं अलफास जुमले पहला लफ्स है नेमत वाल्दैन हमारे लिए बड़ी नेमत है उसके बाद जुमला है मेवे यानि फल मुझे खाने मे नेमे बहुत पसंद है उसके बाद जुमला है मेवे मेहनत का फल मीठा होता है उसके बाद जुमला है सर्दी हम सर्दी के मुसम में गरम कपड़े पहनते हैं और आखरी जुमला है गरमी गरमी का मुसम भी अल्ला की बड़ी नेमत है जी तो बच्चों अल्फाज जुमलों को अपनी कापी पर नकल करें कापी पर नोट करने के बाद अपनी कताब का सफ़ा नमबर पांच देखें इसमें सरगर्मी दी गई है पसंदीदा अशार लिखने के लिए बनाई जाने वाली कापी या डायरी को ब्यास कहते हैं बनाईए और इसमें अपने पसंदीदा अशार जो है वो याद करके लिखें आप नेट से सर्च कर सकते हैं गूगल पर सर्च कर सकते हैं और उसमें आप देखें जो भी शायर आपको पसंद हैं, उनके अशार जो आपको पसंद हैं, अपनी डायरी पे आपने उनके अशार लिखने हैं, उमीद है कि आज के सबक की आपको मुकमल तोर पर समझ आ गई होगी, किसी ओर टॉपिक के साथ इंशायला फिर मुलाकात होग हुआ है